सब्सक्राइब करें कि नमस्कार में नमस्कार सर मम हमको एस एड्य टी का प्रोब्रम है एसीडिटी की प्रोब्लम कब से है मैं इसे एक वर पे आपके उम्र कितनी है कि इन कालीज चाल के ना इंग थे जे लाथी यक एंटारीज अरतीस उन्तारीज चालीज यह रोग आने का की उम्र है यहां हमारा चार पांच रोग आते हैं जिसमें ऐसीडिटी, कब्स, पवासीर, कॉलिस्टॉल, हार्ट प्रॉब्लम, कौन का गाड़ा होना, यह सब रोग, थाइराइड, दिल का प्रॉब्लम, डायबटीज, यह सब आने शुरू हो जाते हैं, और इन मैसे एक गाता जरूर है हर इनसान को, एक निसका मेरा है जो घर घर तक पहुंच रहा है, और बड़ा फाइदा लोगों को है, वो यह है के, सौफ, सौट, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेती, यह चे चीज़े, मेती का दाना ले, एक बार और बोलता हूँ, सौफ, सौट, जीरा, के घर में पौडर बना के रखा करें, और एक आता है नमक जैतून, यह बड़े जो घर है, और सब परिवार हैं, उनमें तो रहता ही है, अब एक चुटकी नमक जैतून लें, यह एक ऐसा नमक है, जो स्वाद में अमकीन नहीं होता, यह आप दो गिलास पानी में डालें, इ यह जो पौडर छे चीजों का बनाया है, यह खा कर यह पानी पी लें, दो गिलास पानी, जो नमक जैतून मिला हुआ पानी, बस खाने से पहले ले लें, बाद में ले लें, दिन में एक बार या दो बार, यह दस बारा रो को कंट्रॉल करता है, एसिडिटी, कब्स, बावा आता, लिवर की सफाई, किड्नी के लिए बहुत अच्छा है, इंफेक्शन के लिए बहुत अच्छा है, और इसकीन के लिए बहुत अच्छा है, इसकीन की कोई बीमारी हो, खुजली हो, सुराइसिस हो, दाने निकलते हैं, मुहा से निकलते हैं, यह 10-12 रोग में काम करता ह आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं. नमक नमक is Buffalo कोजसे इस नमक कोंद आइए प्रषोच्जा है? नमक नमक कोंद आपकई तुम साके आते है यह एक इसे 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 मिट्ळू इसे मिट्खा ऊच्छा धूर कोजसे इसे मिट्या कोजसे अच्छा है? कुछ समझने में भर्क हो गया क्या हो गया हुए ठरुछा एक जब ए खड़ा ने बहा आचे में एक बार में पाना गुरुदी लियुत जी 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 तो मुझे शेर याद आ जाता है कौन सा चीज अच्छी है कौन सा काम अच्छा है कौन सा नाम अच्छा है जी अच्छा है कौन सा नाम अच्छा है जी अच्छा है कमल अच्छा है कजाम अच्छा है तेरी आखों के लिए कौन सा नाम अच्छा है अच्छा पसंद आए इसका स्वाध और तेलों में हिंदोस्तान में तेल जो है वो राई का तेल बहुत अच्छा है और क्या पूछा इनोंने बाल काले करने का तरीका बाल काला करने का तो बहुत आसान तरीका है यह जो मैंने नुस्का बताया था इसको लोहे की परात में या लोहे का कच्चे लोहे का होना चाहिए जैसे तबा होता ना उसमें भी बोले वो नुस्का तो आपको बताई है ये शिका काई, रीठा, आउला और छोटी हड चार चीजां को पाउडर बना लें और इसमें भी ब हो दें, इसमें महंदी भी डाल सकते हैं, असली महंदी और चाय की पत्ती थोड़ी मिला दें और ये लोहे से रियक्ट करता है, और लोहे की कालक इसमें आ जाती है, पिर आप अपने बालों में लगाएं, विगो कर रख दें, ज्यादा पानी ने डालें, डाई, काड़ी सी रहें और वो अपने बालों में लगाकर ऐसे हर सब जगा अंदर अंदर करके, ऐसे करके, और छोड़ दें दो गंटे बाद आप, नहालें, ये औरिजिनल डाई होती है, इसमें शैम्पू भी होता है, जो रीठा है शैम्पू है, जाग भी बनते हैं, और बालों पर एक ऐस इसी अलग टाइप की चमक आती है, पता नहीं कुछ गलती हो गई हो गई आप से, इस वेज़ से रग नहीं आ रहा है, और क्या बताया, नमक कौन सा अच्छा है, पिसा हुआ या फिर कोई और, नमक तो नमक है, और नमक और नमक याद में बड़ा फर्क है, काला नमक भी ब और, पिर डले वाला नमक हमने मुद्द तो यूस किया, फिर ये कारोबार करने लगे लोग तो, पिसा पसाय नमक, इसका नमक और उसका नमक और आइडीन यूक नमक, आइडीन लोगों के लिए जरूरी है, लेकिन आइडीन भी ज्यादा हो जाएते नुक्सान देता है, अ वैसे सादा नमक मैं बहुत पसंद करता हूँ, आइडीन वाला बताते हैं कि बहुत अच्छा है, और, मदर इनलोग के लिए गर्भाशे बाहर आगे हैं, हाँ, उन पर जरू तवज्जिद हैं, और, अपनी सास से महबत करने हाले लोग यकिनन बहुत अच्छे होते होंगे ये आता है, गौन चिलगोजा, बसे एक चुटकी उने खिला जिया करें, शहद में मिला के दे दें, अगर शुगर नहीं हैं, या किसी और चीज़ में आइसी खा लें, गौन चिलगोजा एक चुटकी, और, एक एक चुटकी, सोड़ा क्हाने का, दो गिलास पानी मिलाकर ये पानी पिला दिया करें, 24 घंटे बस एक बार, तो ना तो अप्रेशन करा सकते हैं, इस उमर में ना कुछ है, इस से उनको फाइदा होना मुम्किन है. हापुर से हैं, सुनीता जी, स्वागत है आपका? मैंना माया तुप मैंना माया तुप मेडम जी मेरे खुजली हो गाया है हमिझा हो घुजली खुजली में पर पाणी सा निकला है बहुत जात्वसा बन जावाई हावाद कम करो टीवी को जाए कहाँ पर होती ये खुजली पिछा हो रही जी जी कुमर से निच्च बिलकु इस्टे में ठीक ही ठीक अच्छे देखिए एक आता है गौन चिलगोजा याद रखें असली ने गौन चिलगोजा और एक चुटकी खा लें उसको गौन चिलगोजे को एक चमच अलसी का पाउडर के साथ एक चुटकी गौन चिलगोजा खा लें एक चुटकी याद रखें यह बहुत तेज होता है और एक चमच अलसी के पाउडर में मिला कर खा लें और नम सुरी यह खाने का सोडा एक चुटकी दो गिलास पानी में मिलाकर यह पानी बाद में पी लें पूरे 24 गंटे में एक खुड़ाक लें आपको फाइदा होना मुम्किन है हाकीम साब एक दाने तो वो होते हैं जो खुजली करते रहते हैं और एक दाने जो ये बता रही है जिनमें पानी निकलता है तो जो दाने पानी छोड़ते हैं तो क्या उनके पानी छोड़ने से और भी दाने बनते हैं ये एक ऐसा ही रोग है कि वो फूटते हैं फिर दूसरे निकल आते हैं, रुकते ही नहीं हैं, और वहां पर अजीब सी खारिश और दास्ता हो जाता है, यह एक फंगस की बीमारी है, तो यह निसका जो मैंने बताया है, यह किसी भी तरहां का फंगस हो, यह ऐसे चाले निकलते हैं, पैरों में, हाथों में, दाने निकलते हैं, वो बह के खून की सफाई इसकिन की सफाई कर देता है और जब ठीक हो जाएं रोक दे और एक खुराक लेनी एक चुटकी बस काफी है अगर आप इस्तमाल करें असली दवाएं अगर जो भी मैं आपको बता हूं असली दवाएं लेंगे तो फाइदा मुम्किन है अगले कॉलर है हमार साल बर्शस्पला सब्सक्राइइंदquent तो हरते हैं इसका वेलाई है कि बिपी बढ़ती है कि नौल रहे हैं आपकी कब से बढ़ती ही कितनी बढ़ती है पहल्लार मैं साल बर्शस्वी की दवा चार नहीं है ठीक है अच्छा देखे बीपी की दवा खाते रहें और उसके साथ मैं एक नुसका बताता हूँ अगर आपने छे साथ महीने लिया तो फिर आपकी कोई मुकमल फाइदा मुम्किन है लेकिन वो दवा छोड़े लें वैसे तो आप कोई दिन्दगी बर दवा खानी पड़ेगी लेकिन अगर आप ये नुसका साथ में लें उसके तो ये भी छुट जाना चाहिए रूप भी छुट जाना चाहिए लेकिन छे साथ महीने लगाता है एक आता है कलोंजी का सिर्का लेकिन असली लेना है नकली लेंगे कोई भी दुसका जो मैं बताता हूँ फिर फाइदा वो दो गिलास पानी में मिला लें, या एक गिलास में लें, चोटे चाई के चम्मस, कलोंजी का सिर का, और एक चुटकी उसमें खाने का सोडा डाल दें, और ये रोजाना रात को एक बार पेलिया करें, आपको थोड़ा सा बीपी है, तो एक ही बार काफी जिनको बहुत ज्यादा है, वो दो बार भी ले सकते हैं, खाने के बाद दिन भर में दो टाइम, एक सुबह को, एक शाम को, रात को, दीरे दीरे ये आपके तिन चार फायदे करता है क् Zen dud जरूरत के मताबिक कर देते हैं ब्रट प्रेशर कि जितना हो ना चाहिए इतना लाता है लाउकिज को खोलता है तो को कम करता है फाली होने से रोकता है डायप्टियस को कंट्रूल भी करता है पेट को भी बहुत अच्छा रखता है लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं दिल्ली से हैं मनोर्मा जी स्वागत है आपका हेलो जी मुझे अपने हजबेन की प्रोब्लम बताने हैं उन्हें केरिस्टॉल भड़ा हुआ है और उन्हें पूरे शरीर में पेन रहता है ठीक है उमर बता दीजे उमर उनकी होईगी फॉर्टी सिक्स सुरी फॉर्टी टू फॉर्टी टू इहां दुखिए मैं कहता हूं कि ये चालिस साल की उमर जो है कि यहां से ये सब बीमारिया आना शुरू होती है कॉलिस्टॉल गुद्रती ताब पर बढ़ता है ये कोई बीमारी नहीं है चालिस साल के बाद हम सब का आपका भी मेरा भी हर किसी का कॉलिस्टर्ड कुद्रती तरब बढ़ता है इसको पतलह रखना चाहिए और फिर ये blood pressure कर दीता है फिर ये heart blockage कर दीता है फिर ये brain का कोई detect आएगा या दिल का कोई मरीज आता है तो minority sals से शूरू करना चाहिए एक निस्वा ब़लकिके आपके husband को दो निस्वों की ज़रूरत है यह कलोंजी का circle है दो या तीन चम्मच एक गिलास पानी मिला लें और एक चुटकी खाने का सोडा मिलाकर दिन में एक बार या दो बार दिया करें तो ये डायपटिज नहीं होने देता हो तो कंटरूल करता है ब्लड प्रेशर हो तो कंटरूल करता है कॉलिस्टॉल को यह रोकता है ज़रूरत इतनी है इतना रोकता है बाकी को निकाल देता है हाट के लिए दिल के लिए बहुत अच्छा है हाट ब्लॉकिज के लिए बड़ा मुफीद है और ब्रैन हेम्रिज नहीं होने देता और पेट के लिए बहुत फाइदे बन दे दिन में एक बार या दो बार दिया करें और छ्छे साथ मेने लगा तार दे अगर आपको ये चाहिए कि वो पूरे अच्छे हो जाएं उनकी दवाएं भी दे लेकिन ये जरूर दे फिर ये जो दर्द है उनके उसके लिए आप गौन सिया खरीदें और आदा आदा गिराम दो बार खाने के बार खाएं असली गौन सिया अगर मिल गया तो उनको इस रोग में भी फाइदा होना मुम्किन है